महाभारत युद्ध के आखिरी दिन बचे थे केवल इतने लोग। कौरवों और पांडवों के बीच हुए महाभारत युद्ध को लेकर आप कई तरह की बातें जानते होंगे। हरियाणा के कुरुक्षेत्र में लड़े गए इस युद्ध में दोनों तरफ के लोगों को काफी नुकसान सहना पड़ा। कुरुक्षेत्र में लड़ा गया महाभारत युद्ध 18 दिनों तक चला था। इस युद्ध में भगवान कृष्ण अर्जुन 18 दिन गए युद्ध को लेकर यह भी कहा जाता है कि 18 की संख्या का अत्यंत महत्व है। ऐसा इसलिए क्योंकि महाभारत ग्रंथ में कुल 18 अध्याय हैं। भगवान श्री कृष्ण ने कुरुक्षेत्र के मैदान में अर्जुन को 18 दिन गीता का ज्ञान दिया था। महाभारत युद्ध को लेकर कहा जाता है कि इतना खून बहा कि अब तक कुरुक्षेत्र की मिट्टी लाल है। कई जगह दावा किया जाता है कि महाभारत के के पश्चात कौरवों की तरफ से तीन और पांडवों के तरफ से पंद्रह यानी कुल अठारह योद्धा ही जीवित बचे थे, जिसमें युधिष्ठिर, भीमसेन, अर्जुन, नकुल तथा सहदेव शामिल हैं। हालांकि इस युद्ध में भीम और अर्जुन के पुत्र मारे गए थे। कुछ जगह कहा गया है कि महाभारत के युद्ध के अंत में पांडवों की ओर से पांचों भाइयों समेत चौदह लोग लोग जीवित बचे थे।